लो जी, जीरो हेटर्स अगर किसी गाड़ी की होगी इंडिया में तो भाई साहब यही होने वाली है टोयोटा की Fortuner. इतनी ताबड़तोड़ गाड़ी है यार, सामने से तो भाई साहब वही घोड़ा घोड़ा जो कहते हैं ना लोग रियलिस्टिक में जो रियल घोड़े रहते हैं यार, यही है Automobile सेक्टर में ये रियल घोड़ा है। मतलब कोई कंपटीशन ही नहीं है इसकी। एक कॉम्पिटिटर थी भी तो वो तो अब चली गई, लेकिन बहुत जल्द कमबैक होने वाला है। बात अब ये है ना भाई, ये सब गाड़ियों की पहले बहुत नॉमिनल रेट में मिलती थी, अब इतनी ज़्यादा हाई डिमांड है इस गाड़ी की और इतनी ज़्यादा महंगी कर दी गई है यार। 33.5 लाख रुपए से स्टार्ट होती है और 51.5 लाख रुपए इसकी नॉर्मल जाती है यार। Fortuner legender वगैरह तो छोड़ दो, वो सब तो फिर आपको लगभग 60 लाख रुपए तक टच कर जाती है। एक्स शोरूम वगैरह इसके ऑन रोड वगैरह लोगे तो ये भी आपको आराम से 60 लाख रुपए तक टच कर जाती है गाड़ी। नो डाउट पूरी पॉलिटिशियन में इसलिए फेमस है क्योंकि हर एक चीज़ भाई गाड़ी की देखो यार, नॉर्मल बंदा अफोर्ड ही नहीं कर सकता। यहाँ पे लाइट्स वगैरह आपको वाइट देखने को मिल जाएंगे, DRLs तगड़ी देखने को मिल जाती है आपको, फॉग लैम्प्स वगैरह पूरी वाइट लाइट में देखने को मिलेंगे जो कि अगेन प्रोजेक्टर में रहने वाली। यहाँ पे आपको इंडिकेटर्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे, फ्रंट सेंसर्स वगैरह देखने को मिल जाती है, क्रोम में आपको पूरी रेडिएटर ग्रिल वगैरह दी जाती है। गाड़ी के ग्राउंड क्लियरेंस से लेके गाड़ी की जो एक लुक है ना यार, चलती है तो अभी तक Fortuner को लोग देखते हैं। 225 mm की ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाती है Fortuner में। भाई साहब लुक एट the hood, मतलब इतना बड़ा हुड यार गाड़ी का, बहुत एक ज़बरदस्त लुक देती है। यहाँ पे फ्रेमलेस वाइपर्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे जो कि रेन सेंसिंग वाइपर्स रहने वाली है। गाड़ी की अगर मैं साइड प्रोफाइल से बात करता हूँ तो टायर वगैरह भी ब्रिजस्टोन वगैरह के दे दिए जाते हैं। और गाड़ी की अगर टायर प्रोफाइलिंग साइज़ की बात करता हूँ ना तो 265/16R 18 inches के यहाँ पे अलॉय व्हील्स देखने को मिल जाते हैं डिस्क ब्रेक के साथ। गाड़ी में आपको ORVMs दिए जाते हैं टर्निंग इंडिकेटर्स के साथ। अच्छी लगती है यार Fortuner की। बाकी जो क्रोम वगैरह की फिनिशिंग है वो बहुत डिटेलिंग में दी गई है। स्कफ प्लेट्स देखने को मिल जाते हैं, यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर्स देखने को मिल जाती है, मैटी फिनिशिंग में आपको ये सब चीज़ें दी जाती है, रूफ रेल्स दे दिए जाते हैं, शार्क फिन एंटीना दे दिया जाता है। अभी तक Fortuner में कोई भी यहाँ सनरूफ वगैरह ऑफर नहीं की है टोयोटा वालों की तरफ से, लेकिन यार इन लोगों का कहना है कि सेफ्टी वाइज थोड़ा सा इशू हो जाती है। 4 स्टार NCA cap की रेटिंग है Fortuner की। ये 4x4 आप वेरिएंट देख रहे हो, 4x2 भी आती है, मैनुअल ऑटोमेटिक भी आती है। देखने में अराउंड 163 bhp से लेके 201 bhp of power produce कर लेती है, 245 न्यूटन मीटर्स ऑफ टॉर्क से लेके 500 newton metres of torque produce करती है डीजल में। भाई इसकी जो टेल लैंप्स वगैरह की डिजाइनिंग है पूरी LED में दी जाती है। यहाँ पे आपको सेंसर्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं, रिफ्लेक्टर्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं जो कि इलेक्ट्रॉनिक में रहने वाली।
E sigma 4 की बैजिंग जो कि 4x4 को डिनोट करती है। Fortuner की ब्रांडिंग यहाँ पे दी जाती है, टोयोटा का लोगो दे दिया जाएगा, ऊपर वॉशर्स वगैरह दे दिए जाते हैं। ये जो चीज़ आप देख रहे हो हाई माउंट स्टॉप लैम्प वगैरह दे दी जाती है, डिफॉगर्स वगैरह दे दिए जाते हैं। और अगर legender वगैरह की जो ये वेरिएंट आती है ना यार, थोड़ी थोड़ी अलग हो जाती है पूरी सामने से। GR sports वगैरह भी इसकी एडिशन वगैरह निकल चुकी है। नॉर्मल आप देख रहे हो इलेक्ट्रॉनिक बूट वगैरह के बटन्स दिए जाते हैं जो कि आराम से आप की से भी ऑपरेट कर सकते हो और भाई वहाँ से भी आपको बटन्स वगैरह दिए जाते हैं। बैक इसकी जो सीट्स है प्रॉपर 7 सीटर देखने को मिल जाएगी और बहुत कंफर्टेबल सीट्स वगैरह दिए जाते हैं। लेदराइट की फिनिशिंग के साथ गाड़ी टोयोटा की होने वाली है, तो बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें इस गाड़ी में यूज़ की जाती हैं। बैक में आपको पूरी लाइट्स वगैरह दिए जाते हैं। ये तो हो गई भाई। अब बाहर से कुछ गाड़ी की बात, 80 लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाएगा Fortuner में। वहीं एवरेज छोड़ दो यार, मत ही पूछो इस गाड़ी की, क्योंकि पॉलिटिशियन वगैरह ज़्यादा लेना प्रेफर करते हैं, बिजनेसमैन ज़्यादा लेना प्रेफर करते हैं। 10 kmpl तक की माइलेज कंपनी क्लेम करती है। कुछ लाइट्स वगैरह दिए जाते हैं, लेदराइट की फिनिशिंग दी जाती है, डोर्स वगैरह बहुत हैवी होने वाली है। सारे पावर विंडोज़ आपको ऑटो देखने को मिलेंगे, मतलब एक साइड अप डाउन दोनों हो जाते हैं। बॉटल होल्डर्स, स्पीकर्स वगैरह गाड़ी में भर भर कर दिए हैं। ट्विटर्स, म्यूजिक क्वालिटी बहुत ज़्यादा क्लियर है। यहाँ पे आपको इलेक्ट्रॉनिक एडजस्टेबल सीट्स देखने को मिल जाती है गाड़ी में। वहीं बात करते हैं तो 296 लीटर की बूट स्पेस देखने को मिलती है। अगर आप सीट फोल्ड कर दोगे तो भाई साहब ये तो बेड बन जाएगी एक। आइए अंदर बात करते हैं क्या कुछ Fortuner की जो बोला बाला है ना, क्या कुछ देती है फीचर्स।
Fortuner के अंदर बैठते ही क्या फील आती है भाई, क्या रुतबा आता है, क्या रौब आता है, मतलब मजा ही आ जाता है यार। गाड़ी को सबसे पहले हम करते हैं एक बार ऑन और फिर आपको हम दिखाते हैं यार क्या कुछ लगती है Fortuner. मतलब देखो यार, एक जो होती है ना फेम भाई, वो है वो। इसी तरह पॉलिटिशियंस वगैरह पसंद नहीं करते यार इस गाड़ी को, और बहुत दादागिरी वाले लोग ऐसे ही पसंद नहीं करते बहुत ज़्यादा। मतलब इस गाड़ी का एक नाम, एक ब्रांड है। सबसे पहले अगर हम बात कर लेते हैं तो इसके एसी वेंट्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, जो कि यहाँ पे आपको एसी के वेंट्स देखने को मिल जाएंगे, जो कि ऐसे लगते हैं देखने में। यहाँ पे इंजन स्टार्ट स्टॉप के बटन्स दिए जाते हैं, कुछ बटन्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे भाई, देख सकते हो। बाकी हुड वगैरह खोलने के यहाँ पे ऑप्शंस और यहाँ पे फ्यूल टैंक खोलने के लीवर्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे, जो कि बहुत अच्छी लगती है यार, मतलब यहाँ सामने दे दी जाती है। बात कर लेते हैं गाड़ी की स्टीयरिंग व्हील की, तो भाई देखो आपको पूरी राउंड स्टीयरिंग व्हील देखने को मिलती है। और अगर मैं बात करता हूँ तो ये गाड़ी भी सिमिलर है, सिमिलर आपको जो हाइलक्स आती है उसकी जैसी सिमिलर फीचर्स देती है, पर भाई पावर तो नहीं दे सकती उसके जैसी। स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स, यहाँ पे कुछ कंट्रोल्स, क्रूज के कंट्रोल्स यहाँ दिए जाते हैं। लाइट्स आपको ऑटोमेटिक देखने को मिल जाएगी, यहाँ वाइपर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। बाकी अगर मैं बात कर लेता हूँ इस गाड़ी के इंस्ट्रूमेंट स्क्रीन की, तो भाई देखो यार इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कुछ ऐसा लगता है देखने में। एनालॉग दी जाती है पूरी, आरपीएम यहाँ पे शो करती है, आरपीएम मीटर, यहाँ पे स्पीडोमीटर। सामने अगर हम यहाँ बात कर लेते हैं तो यहाँ पे फ्यूल गेज मीटर आपको देखने को मिल जाएगी, टेम्परेचर मीटर देखने को मिल जाएगी। MID गाड़ी की कुछ ऐसी दी जाती है जो कि पूरी Fortuner की इंफॉर्मेशन को शो कर देती है भाई।
और अगर हम बात करते हैं इधर, तो यहाँ पे भाई आपको देखो पहले यहाँ पे सॉफ्ट टच दी जाती है, बाकी इधर हार्ड प्लास्टिक यूज़ की जाती है। दो यहाँ पे एसी के वेंट्स, बाकी यहाँ पे है सिमिलर टाटा की बड़ी बड़ी गाड़ियों में जो टाइम दी जाती है ऐसे करके सेट कर सकते हो आप आराम से, वो चीज़ यहाँ पे दी जाती है। बाकी आपको इंफोटेनमेंट स्क्रीन देखने को मिल जाएगी Fortuner में, जो कि सपोर्ट करेगी एप्पल कारप्ले, एंड्रॉयड ऑटो। तो भाई आराम से और भी टोयोटा की बहुत सारी ऐप्स को सपोर्ट करती है यार ये गाड़ी। सारी कुछ चीज़ें यहाँ पे दिखा देती है, नेविगेशंस वगैरह सब कुछ। टच रिस्पॉन्स भी इंफोटेनमेंट स्क्रीन का बहुत अच्छा है। यहाँ से आप डेडिकेटेड बटन है जो कि आप चेंज वगैरह कर सकते हो, मेन्यू, ऑडियो, इन्फॉर्मेशन, पावर वगैरह में जा सकते हो। बाकी इधर मैं अगर बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल्स देखने को मिल जाती है। इधर आपको वेंटिलेटेड सीट्स देखने को मिल जाते हैं लेफ्ट और राइट में। यहाँ पे आप देख सकते हो हिल क्लाइंब आपको कंट्रोल देखने को मिल जाती है। गाड़ी 4x4 है तो यहाँ पे आपको यहाँ पे लीवर देखने को मिल जाती है, जिससे कि गाड़ी को आप यहाँ से 4x4 कर सकते हो। यहाँ पे आपको देख सकते हो मैनुअल ट्रांसमिशन गियर बॉक्स देखने को मिल जाती है, जो कि बैक होती है, रिवर्स होती है इधर से। बाकी यहाँ पे इको, नॉर्मल और स्पोर्ट्स मोड के ऑप्शंस यहाँ देखने को मिल जाएंगे, बटन्स देखने को मिल जाती है, ट्रैक्शन ऑन एंड ऑफ के बटन्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, डिफरेंशियल लॉक के यहाँ पे बटन्स देखने को मिल जाएंगे। बाकी भाई गाड़ी अगर मैं यहाँ बात करता हूँ तो कुछ डेडिकेटेड बटन्स दिए जाता है, मॉड्स कराओगे तो यहाँ पे बटन्स लग सकती है, कुछ स्पेस यहाँ पे दी जाती है, हैंड ब्रेक का लीवर कुछ ऐसा दिया जाता है, बहुत ही अच्छा भाई। देख रहे हो पूरी पूरी लेदराइट फिनिशिंग इस गाड़ी की लेदर बहुत अच्छी है भाई। यहाँ पे आपको आर्मरेस्ट दिए जाते हैं, बाकी कुछ भी आपको यहाँ पे चार्जिंग के सॉकेट नहीं देखने को मिलेंगे। आर्मरेस्ट की क्वालिटी अच्छी लगी मुझे। इधर बात करते हैं तो यहाँ पे Fortuner की बैजिंग यार देख रहे हो, बड़ा तगड़ा लगता है यहाँ पे देखने में। सॉफ्ट टच दी जाती है गाड़ी में। यहाँ से आप लॉक भी कर सकते हो ग्लोव बॉक्स को, कुछ अगर आप मेन कुछ सामान या कैश वगैरह कैरी कर रहे हो तो ग्लोव बॉक्स कुछ ऐसा दिया जाता है। बाकी बात करते हैं वहाँ पे तो आपको पावर विंडोज़ के कंट्रोल दे दिए जाएंगे, डोर हैंडल्स आपको क्रोम में देखने को मिल जाएंगे। ऊपर बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको मिरर्स देखने को मिल जाएगी जो कि लाइट के साथ आती है। अगेन यहाँ पे लाइट्स दे दी जाती है। बाकी IRVM आपको ऑटोमेटिक देखने को मिल जाएगी। भाई चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करो, लाइक करो एंड शेयर करो। यहाँ पे देख सकते हो यार सनग्लास होल्डर बहुत अच्छा देखने को मिल जाएगा। इस गाड़ी में लाइट्स बहुत अच्छी दी जाती है, मतलब अच्छी लाइट्स दी जाती है, देख सकते हो यार। बाकी बात करते हैं इधर तो यहाँ पे भी आपको मिरर देखने को मिल जाएगी। ग्रैब हैंडल आपको सॉफ्ट टच में दिए जाते हैं जो कि तगड़ी लगती है। यहाँ पे आपको ग्रैब हैंडल दिए जाते हैं ऑफ रोडिंग के लिए। SRS air bags भरे पड़े हैं इस गाड़ी में। और अगर बात कर लेते हैं सबसे मेन इस गाड़ी की सीट्स, तो इस गाड़ी की सीट्स कुछ ऐसी रहती है देखने में, पूरी लेदराइट सीट्स होने वाली है यहाँ पे देख सकते हो यार गाड़ी में। बात करते हैं अब गाड़ी के बैक में क्या कुछ स्पेस ऑफर करती है Fortuner को। फिर से Fortuner की बैजिंग देखने को मिल जाएगी, यहाँ पे सॉफ्ट टच दिया जाएगा लेदराइट में। पावर विंडोज़ के कंट्रोल, ये भी ऑटो डाउन ऑटो अप आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे क्रोम के डोर हैंडल्स, 1 लीटर का बॉटल होल्डर्स।
उसके बाद गाड़ी में बैठने के बाद 60-40 split seats, leatherette seats और भाई तगड़ी लेग रूम देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आपको थाई सपोर्ट भी अच्छी देखने को मिल जाती है Fortuner में। बात कर लेते हैं इसकी सस्पेंशन, तो भाई सस्पेंशन नो डाउट अच्छी खासी होने वाली, पर हाई स्पीड्स पे आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। यहाँ पे लाइट्स दे दिए जाते हैं भाई एसी के, यहाँ पे आप देख सकते हो ब्लोअर्स के यहाँ पे कंट्रोल दिए दिए जाते हैं, ऑटोमेटिक कर सकते हो, ऑफ कर सकते हो, ब्लोअर के स्पीड को ठीक कर सकते हो, हुक दे दिया जाता है, ग्रैब हैंडल देखने को मिल जाती है भाई। इस गाड़ी में तीन तीन आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट देखने को मिल जाती है। बाकी पीछे वाली रो की सीट सभी फोल्ड है, इसमें आपको दो जने आराम से बैठ जाएंगे। ऊपर चार्जिंग पॉट वगैरह दे दी जाती है, वहाँ पे भी आपको बॉटल होल्डर्स देखने को मिल जाती है। अब बात करते हैं भाई गाड़ी में कुछ ऐसे ही फीचर्स दिया जाता है। पीछे आपको यहाँ पे देख सकते हो कुछ ऐसी यहाँ पे स्पेस देखने को मिल जाती है। और अगर मैं बात करता हूँ, एक मिनट भाई लाइट को ऑन कर देते हैं पहले। तो अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे तो आपको 12 वोल्ट का सॉकेट देखने को मिलता है, कुछ स्पेस यहाँ पे देखने को मिल जाती है। बाकी भाई गाड़ी की सीट्स बहुत अच्छी है कि यहाँ पे भी हुक अच्छे देखने को मिल जाएगा, पॉकेट्स देखने को मिल जाते हैं और अच्छी लगती है भाई, बहुत प्यारी है, बहुत प्रीमियम है, मतलब मज़ा ही आ जाता है, कुछ ऐसी है गाड़ी। यहाँ पे आपको सीट बेल्ट्स देखने को मिल जाएंगे, देख सकते हो यार। पीछे भी आपको एसी के वेंट्स देखने को मिल जाएंगे जो कि आपको रूफ में देखने को मिलेगी। आइए बात करते हैं गाड़ी के प्राइसिंग रेंज की। और भाई वीडियो कुछ ऐसा ही था, वीडियो पसंद आए तो like and subscribe and share ज़रूर करें।
चलिए भैया मेन मुद्दे पर आते हैं। अब गाड़ी की क्या कीमत होने वाली है, तो ये आपको 4x4 में देखने को मिलेगी Fortuner, जो कि अगेन मैनुअल में आती है, ऑटोमेटिक वगैरह में ज़्यादा प्राइस पड़ जाएगी। ये मैनुअल की प्राइस अगर हम देखें ना तो आपको लगभग पड़ने वाली है 40,30,000 रुपये एक्स शोरूम। अब मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप जाकर देख सकोगे।